हेलो फ्रेंट्स वेलकम तू माई चैनल बालकनी गार्डन आज मैं आपको अपने बालकनी गार्डन में अशोक के पेंड के बारे में बताने जा रहे हैं अशोक एक ऐसा व्रख्ष है जिसमें कई गुण होते हैं इसका वैज्ञानिक नाम सरका अशोच है अशोक के पेंड का अपयोग रोगों से छुटकरा दिलाने एवं सारी रिक रोग दूर करने के लिए भी आधिकाल से होता आ रहा है अशोक की छाल, पत्ती और बीजों का अपयोग भी जवा के रूप में किया जाता है अशोक का व्रक्ष देखने में बहुत ही सुन्दर होता है अगर सितंबर में इसका बीज लगाया जाता है और इसका बीज लगवा 25 दिन में ग्रो कर जाता है अशोक का पेंड लगाने के लिए 50% garden soil और compost लगाने से पौधा बहुत अच्छा चलता है अशोक का प्लांट की हाइट काफी अच्छी होती है यह प्लांट हर सीजन में हरा भरा रहता है इसके पत्वे नीचे की तरफ जुके रहते हैं और यह पौधा लंबाई में ही बढ़ता है 25 से 25 सुट तक की उचाई होती है इसकी इसको डाइरेक्शन नाइट बहुत पसंद है इसकी बहुत जादा भड़ता है और कभी-कभी इसकी नई पत्वो में इंसेक्ट अट्ैक भी हो जाता है इसको वेल ड्रेंड्स मिट्टी में लगाना चाहिए चिकनी मिट्टी इसको पसंद नहीं है इसकी स्टेम बहुत मोटी होती है इसकी स्टेम देख सकते हैं आप ताकी मोटी होती है इसकी ग्रोध बहुत धीरे-धीरे होती है फर्टलाइजर की इसको जादा आओ सकता नहीं होती है अशोग के पौधे को डेकरेटिव प्लांट भी कहा जाता है आज के लिए इतना ही थेंकिय।